हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है एक नया वीडियो में। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ एडगे लाइटिंग किस तरह से आप अपने मोबाइल में सेटिंग कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोहित जायसवाल, आप देख रहे हो technical RjM. आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं दोस्तों एडगे लाइट के बारे में, जो आपके बैकग्राउंड में चारों तरफ से लाइट जलता है। तो इसके लिए दोस्तों आपको ये एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा प्ले स्टोर से, जिसका नाम है एडगे लाइटिंग नोटिफिकेशन। तो डाउनलोड होने के बाद दोस्तों इसको क्या करना है, ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आएगा नेक्स्ट का ऑप्शन, तो इसको नेक्स्ट नेक्स्ट आपको ऑप्शन आएगा, इसको कर लेना है। करने के बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा आपके सामने। फिलहाल ये ओपन हो रहा है, लोड लेने के बाद ओपन हो जाएगा। तो चलिए इसको ओपन होने देते हैं। ओपन होने के बाद इस पर एड आया तो इस, इसको एड को आपको कट कर देना है। इस तरह से आपको अलाउ करना होगा आगे जाने के बाद। और चार ऑप्शन इसमें दिया है। सबसे पहले ये वाला आपको बैकग्राउंड वाला लाइट आपको मिल जाएगा। इसमें से जो भी लाइट आपको सेट करना है, पहला वाला मैंने ओके किया, अप्लाई वाला पे आपको ओके करना होगा। अप्लाई करने के बाद यहाँ पे दो ऑप्शन आएगा। स्क्रीन पे देखिए इस तरह से देखना शुरू हो जाएगा। आपको home screen and lock screen दो ऑप्शन आएगा, दोनों में आप ये लाइट सेट कर सकते हैं। यहाँ पे दो ऑप्शन आ गया, तो आपको दोनों में क्लिक करना है ताकि आपके स्क्रीन पे आपको दिखे जो आपका मोबाइल का स्क्रीन है, लॉक होने के बाद वहाँ पे शो करे। आपको दोनों पे परमिशन दे देना है और दोनों पे सेट कर लेना है अप्लाई करके। और अप्लाई करके सेट करने के बाद पहला और दूसरा पर भी मैंने सेट कर लिया। और सेट करने के बाद स्क्रीन पे आपको इस तरह का लाइट जो फिलहाल दिख रहा है, देखिए मेरे स्क्रीन पे सेट हो गया है और इस तरह का लाइटिंग चलना शुरू हो जाएगा। एड आता है तो एड को कट कर देना है और आपके मोबाइल पे हमेशा ये स्क्रीन दिखेगा जो बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही शानदार दिख रहा है। आपके मोबाइल पे भी इसी तरह से आपके मोबाइल में सेट हो जाएगा। फिलहाल इसमें और भी बहुत सारे ऑप्शन हैं, तो चलिए एप्लीकेशन में चलते हैं और वहाँ से दिखाते हैं। फिलहाल ये एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। चलिए ये रहा एप्लीकेशन, इसको ओपन कर लिया और बैक करते हैं। बैक करने के बाद यहाँ पे देख रहे हैं सात ऑप्शन है, सात मॉडल से आपके मोबाइल के स्क्रीन पे आप सेट कर सकते हो। इसमें से जो आपको सिलेक्ट करना है सिलेक्ट करके सेट कर सकते हो। चलिए मैं दूसरा वाला सिलेक्ट कर लिया हूँ, जो कैमरा का ऑप्शन आता है साइड वाला, तो इस पर अप्लाई कर दिया हूँ। अप्लाई करने के बाद यहाँ पे सेट का ऑप्शन आ रहा है, तो चलिए इस पर क्लिक करते हैं। और सेट करने का दो ऑप्शन आता है, होम स्क्रीन और लॉक स्क्रीन। दोनों पे आपको क्या करना है, सेट कर लेना है, पहले पहले पे फिर दूसरे पे, दोनों ऑप्शन पे क्लिक करके सेट कर लेना है। फिर आपको अपने मोबाइल की स्क्रीन पे इस तरह की लाइटिंग देखना शुरू हो जाएगी। फिलहाल आपके स्क्रीन पे देख रहे हैं मेरे स्क्रीन पे किस तरह से लाइटिंग दौड़ रही है, इस तरह से आपके मोबाइल पे भी ये सेट हो जाएगा। और अगर बंद करना है तो अंदर से आके आप इसको बंद कर सकते हैं अगर आपको नहीं पसंद है तो। फिलहाल इसमें जितना ऑप्शन आ रहा है वो सारा ऑप्शन आप अपने मोबाइल पे सेट कर सकते हो। सेट करके और चलिए अभी वॉलपेपर में आ गए, दूसरा ऑप्शन वॉलपेपर का दिया है, लाइव वॉलपेपर, यानी कि हर सेकेंड में वो चेंज होता रहेगा, उसका कलर अलग अलग डिजाइन का दिखेगा और कलर हर सेकेंड आपके मोबाइल में चेंज होता रहेगा। जो भी वॉलपेपर आप सेट करोगे। चलिए एक वॉलपेपर को सिलेक्ट करता हूँ। पहला वाला जो वॉलपेपर है तो इसको अपने मोबाइल में सेलेक्ट करके इसको सेट करता हूँ। चलिए आ जाते हैं पहले वाले पे और उसको क्लिक करते हैं। पहले वाले ऑप्शन पे हमने क्लिक कर दिया। Lock screen and home screen दो ऑप्शन आता है, आपको दोनों पे सेट कर लेना है। मैं दोनों पे सेट कर रहा हूँ कि स्क्रीन लॉक हो तो भी दिखाई दे और स्क्रीन चालू हो तो भी दिखाई दे। तो दोनों पे मैं ये वाला वॉलपेपर जो लाइव वॉलपेपर है हर सेकंड में चेंज होता है। यहाँ पे एड आया है तो एड को कट कर देना है। फिलहाल मैं एड को कट कर दे रहा हूँ। कट करने के बाद आपको दिखाता हूँ मेरे स्क्रीन पे इसको सेट करके। फिलहाल home screen and lock screen दोनों पे मैं इसको सेट कर दिया हूँ। सेट होने के बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए मेरे स्क्रीन पे सेट हो गया है और हर सेकंड चेंज हो रहा है। आप देखते जाइए, मैं 10-15 सेकंड रखता हूँ, आप देख लीजिए। अभी ग्रीन हो गया, अभी ब्लू हो रहा है, ब्लू होने के बाद रेड होगा। इस तरह से एक कलर चेंज होता रहेगा ऑटोमेटिक। देखिए अब धीरे धीरे ये रेड में जा रहा है, फिर से ग्रीन में जाएगा। हर सेकंड कलर चेंज होगा, जैसे कि मोबाइल पे देख के आपको मज़ा आ जाएगा क्या ही कलर है। तो ये एप्लीकेशन है, डाउनलोड कर लीजिए और फिर आप अपने मोबाइल में इसको सेट कर सके इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। दोस्तों मिलते हैं आपको नेक्स्ट।